चलिए BPSC Maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में 12 दिसंबर 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे संबंधित सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। जितने भी छात्र इस श्रृंखला के साथ पहली बार जुड़े हैं, आप सभी छात्रों को बता दूं इस श्रृंखला के सारे वीडियो, पीडीएफ, नोट्स आदि आपके बिहार के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, तो रेगुलर बेसिस पर आप लोग इस श्रृंखला को जरूर फॉलो कीजिएगा। ध्यान देंगे जितने भी छात्र नवंबर 2022 वाले करंट अफेयर्स के नोट्स कर रहे थे, वैसे छात्रों को बता दूं कि BPSC Maker ऐप पर माई कोर्स सेक्शन में मंथली करंट अफेयर्स के अंतर्गत इस पीडीएफ को अपडेट कर दिया गया है, तो वहां से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपके बीपीएससी एग्जाम के लिए वर्ष 2021 से अब तक का पूरा का पूरा जो मंथली नोट्स है वो यहाँ पर अपडेट कराया गया है। आप लोग सभी लोग वहाँ से जाकर जरूर डाउनलोड कर लें। और करंट अफेयर्स के इस कोर्स में एक शानदार ऑफर आपके लिए लाया गया है, जो कि आपको ध्यान रखना है कि 15 दिसंबर 2022 तक ये वैध है, यानी कि 15 दिसंबर तक मध्यरात्रि 12 बजे तक आप इस कोर्स को मात्र और मात्र एक सौ रुपये में ज्वाइन कर पाएंगे। यहाँ से आपको करंट अफेयर्स का पूरा का पूरा पैकेज मिलने वाला है। और साथ ही साथ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जिस तिथि से आप ज्वाइन करेंगे वहाँ से अगले एक वर्ष तक के लिए ये कोर्स आपके लिए वैलिड रहेगा और जो प्रीवियस मटेरियल मिलेगा वो 2021 से अब तक का आपको निःशुल्क मिल जाएगा। तो जितने भी छात्र घर बैठे रहकर बीपीएससी एग्जाम की तैयारी में लगे हैं, इस कोर्स को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तमाम मटेरियल आपको BPSC Maker ऐप पर ही मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम आ चुके हैं पिछले वीडियो के प्रश्न पे। ये प्रश्न पिछले वीडियो में पूछा गया था। प्रश्न था कि निम्नलिखित में से बिहार के किस खिलाड़ी को अंडर 19 भारतीय पुरुष रग्बी टीम का कैप्टन अर्थात कप्तान चुना गया है। संबंधित सारी जानकारी हमने आपको दिया था और आपको बतलाया था इसका राइट आंसर हो जाएगा अरमान आलम, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा। कोशिश कीजिए कि जो भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं आप लोग उसे कमेंट बॉक्स में लिखें और सारी जानकारी विस्तार पूर्वक लिखें। विस्तार से लिखने का फायदा ये होता है कि चीज़ों को आप लंबे समय तक याद रखने में सक्षम हो पाते हैं। तो इन सारे बातों का यहाँ से ध्यान रखना है। अब हम आ चुके हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे, जो कि बिहार करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। तो ये प्रश्न है कि ऑक्सफैम इंडिया द्वारा जारी की गई इंडिया इन इक्वलिटी रिपोर्ट 2022 के अनुसार डिजिटल डिवाइस में सबसे कम इंटरनेट पहुंच वाला राज्य कौन है? किस राज्य में डिजिटल डिवाइस में यानी कि मोबाइल वगैरह आदि में इंटरनेट की पहुंच सबसे कम है, यानी कि न्यूनतम है? तो ऑक्सफैम इंडिया की इस रिपोर्ट के अनुसार हम बात करें यहाँ पर उस राज्य की, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बिहार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। हाल ही का ये रिपोर्ट है और इसके आधार पर बिहार इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। हालांकि हम बात करें यहाँ पर इसी प्रश्न में सर्वाधिक इंटरनेट पहुंच वाला राज्य कौन सा है, तो ये हो जाएगा हमारा महाराष्ट्र।
अब यहाँ पर हम इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें, इसमें हमारा पहला पॉइंट हो जाएगा कि इंडिया इन इक्वलिटी रिपोर्ट 2022 से डिजिटल डिवाइस में न्यूनतम इंटरनेट पहुंच वाला राज्य है बिहार। हालांकि वहीं पे अगले पॉइंट की बात करें तो इस मामले में शीर्ष स्थान पर है महाराष्ट्र, जहां पर सर्वाधिक इंटरनेट प्रदान किया जाता है डिजिटल डिवाइस में। इस आंकड़े में ये सारी बातें निकलकर सामने आई है। अब यहाँ पर इसी रिपोर्ट के कुछ आंकड़ों को आपके सामने अगर हम प्रस्तुत करें तो ऐसे में कुछ चीज़ें और भी याद रखने लायक है, जैसे कि इसमें हमारा अगला पॉइंट है कि रिपोर्ट के आंकड़ों के अनुसार देश में यानी कि भारत में प्रति 100 लोगों पर केवल सत्तावन दशमलव दो नौ परसेंट, यहाँ पे देखिए परसेंट आप लोग ऐड कर लेंगे, सत्तावन दशमलव दो नौ प्रतिशत इंटरनेट यूजर है और शहरी क्षेत्र की तुलना में ग्रामीण क्षेत्र में यह संख्या काफ़ी कम है। इस रिपोर्ट में इस बात का भी जिक्र किया गया कि भारत में पुरुषों के मुकाबले महिलाएं कम कीमत वाली मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करती है, जो कीपैड वाले फ़ोन होते हैं अधिकतर इस्तेमाल करते हैं। ये सारी बातें इस रिपोर्ट में जिक्र किया गया था, जो कि पुरुषों की तुलना में कहीं ना कहीं बहुत अधिक कम है। वहीं पर हम अगले पॉइंट की बात करें तो भारत में बत्तीस फीसदी से भी कम महिलाओं के पास मोबाइल फ़ोन है और इन बत्तीस फीसदी में से अधिकतर जो फ़ोन है वो स्मार्टफोन नहीं बल्कि कीपैड वाले जो फ़ोन है, जो कि पहले के समय से चलते आ रहे हैं। ये भी यहाँ से ध्यान रखना, ये सारी बातें इस रिपोर्ट में कही गई है। हालांकि यहाँ पर बात यह इंटरनेट की, तो फाइव जी की जो सेवा शुरू हुई है, ऐसे में इनसे संबंधित हाल ही के दिनों में एक करंट अफेयर्स का प्रश्न बना है, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। ये पॉइंट हमारा यहाँ पर यह कि रिलायंस ने गुजरात के 33 जिला मुख्यालयों में अपनी 5G सेवा जियो ट्रू 5G हाल ही में शुरू किया है। और इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है कि गुजरात अपने सभी जिला मुख्यालयों में 5G पाने वाला पहला राज्य यानी कि भारत का पहला राज्य बना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हो सकता है एग्जाम में प्रश्न बने, तो ये सारी चीज़ों को आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा। चलते अब यहाँ पर हम दूसरे प्रश्न पे, ये भी बिहार करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एक महा रिकॉर्ड बना है जो आप यहाँ पर प्रश्न देख रहे हैं। ये प्रश्न की हाल ही में नवादा बिहार के ईशान किशन ने वनडे क्रिकेट में बांग्लादेश के खिलाफ दोहरा शतक जड़ दिया। बताएं कि वे दोहरा शतक लगाने वाले कौन से भारतीय बल्लेबाज बने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस प्रश्न के राइट आंसर की बात करें, भारतीय बल्लेबाजों के दृष्टिकोण से देखें तो दोहरा शतक लगाने वाले ये भारत के चौथे बल्लेबाज बने हैं और पूरे विश्व की बात करें तो पूरे विश्व के सातवें बल्लेबाज बने हैं। ये भी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। हालांकि सबसे पहला पॉइंट आप यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे, बहुत सारे लोगों के मन में एक कंफ्यूजन होता है कि ईशान किशन पटना के रहने वाले हैं। एक्चुअली में हम बात करें, इसकी वास्तविकता की बात करें तो ये पटना नहीं बल्कि नवादा के रहने वाले हैं। इनका जो पैतृक ग्राम है ये है नवादा। अब यहाँ पर हम इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो इसमें हमारा पहला पॉइंट होगा कि सचिन तेंदुलकर, रोहित शर्मा और वीरेंद्र सहवाग के बाद ईशान किशन भारत की ओर से दोहरा शतक लगाने वाले चौथे बल्लेबाज बन गए हैं। ईशान किशन वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले दुनिया के सातवें बल्लेबाज बन गए हैं। ये भी यहाँ से इस आंकड़े को ध्यान में रखना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हालांकि यहाँ पर कुछ बातें और भी है जो कि आपको ध्यान रखना है। इन सातों बल्लेबाजों की बात करें तो इनमें अब तक वनडे में दोहरा शतक सचिन तेंदुलकर, रोहित शर्मा, जो कि रोहित शर्मा ने तीन बार यह कारनामा किया है, ये भी यहाँ से ध्यान रखेंगे। आगे हम लोग इसको विस्तार से देखने वाले हैं। तो Sachin Tendulkar, Rohit Sharma, Martin Guptill, Virender Sehwag, Chris Gayle, Fakhar Zaman, ये सभी ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अब तक छह के नाम ये रिकॉर्ड था, लेकिन सातवें बल्लेबाज अभी बने हैं ईशान किशन, जो कि बिहार के रहने वाले हैं। अब यहाँ पर वनडे क्रिकेट में अगर हम बात करें सर्वाधिक बड़ी पारी, यानी कि सबसे बड़ी पारी की बात करें तो ये नाम है, यानी कि ये जो रिकॉर्ड है ये रोहित शर्मा के नाम दर्ज है। इसी चीज़ का यहाँ पर जिक्र किया गया कि वनडे में सबसे बड़ी पारी खेलने का रिकॉर्ड रोहित शर्मा के नाम है, जिन्होंने कि श्रीलंका के खिलाफ दो सौ चौंसठ रनों की पारी खेली थी। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी है, जो रिकॉर्ड जो बना है अभी दोहरा शतक का, हालांकि ये रिकॉर्ड इससे पहले किसके नाम था, तो ऐसे में यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे इनसे पहले ये रिकॉर्ड था क्रिस गेल के नाम। क्रिस गेल ने दोहरा शतक जो जड़ा था मात्र और मात्र 138 गेंद में जड़ा था, लेकिन ईशान किशन ने इस रिकॉर्ड को तोड़ते हुए महज 126 गेंदों में इस रिकॉर्ड को मतलब कह सकते हैं तोड़ते हुए दोहरा शतक जड़ा है। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम आगे बात करेंगे इस सूची के बारे में, जो छह खिलाड़ी ईशान किशन से पहले इस रिकॉर्ड को अपने नाम कर चुके थे। ऐसे में आप यहाँ पर कंप्लीट जानकारी देख सकते हैं। इनमें से इन छह खिलाड़ियों में से अब तक तीन खिलाड़ी जो थे ये भारत के थे। इनमें से आपको ध्यान रखना है सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग और रोहित शर्मा। रोहित शर्मा ने यह कारनामा दोहरा शतक जड़ने का कारनामा तीन बार किया है, वर्ष 2013 में और वर्ष 2014 में, उसके बाद वर्ष 2017 में। ये तीन बार कारनामा इन्होंने किया है और इसी आधार पर आपको ध्यान रखना है जो 2014 में श्रीलंका के खिलाफ इनका रिकॉर्ड बना था, ये वनडे क्रिकेट का अब तक का सबसे बड़ी पारी है। हालांकि इसके अतिरिक्त तीन विदेशी खिलाड़ी हैं जिन्होंने दोहरा शतक अब तक जड़ दिया है वनडे क्रिकेट में। तो ऐसे में एक नाम है क्रिस गेल, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं और इस फ्लैग के आइकन को देख के समझ सकते हैं ये वेस्ट इंडीज के हैं। और वहीं पे मार्टिन गप्टिल की बात करें तो ये न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं और एक फ़खर जमान नाम है जो कि पाकिस्तान के स्टार क्रिकेटर हैं। तो ये सभी नाम यहाँ से आपको ध्यान रखना है। इस सूची में अब 2022 में एक और नाम जुड़ गया जो कि ईशान किशन है। आप चाहें तो यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सारे आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते अब यहाँ पर हम अगले तीसरे प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय फिल्म ने हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन में स्पॉटलाइट अवार्ड जीता है? तो देखिए यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ट्रिपल आर अर्थात आर आर आर। ऐसे में यहाँ पर हमारा पहला पॉइंट है, फिल्म आर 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 ने हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन में स्पॉटलाइट अवार्ड जीता है। और इसे फिल्म यानी कि ट्रिपल आर फिल्म की बात करें तो इसके निर्देशक हैं एस एस राजामौली। कई बार जो चर्चित मूवी होती, जो चर्चित फिल्म होती है, निदेशक का भी नाम एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपने विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में देखा होगा, तो इसको भी यहाँ से ध्यान रखना है। हालांकि एस एस राजामौली की बात करें तो हाल ही में 2 दिसंबर 2022 को निदेशक एस एस राजामौली को न्यूयॉर्क स्थित क्रिटिक्स सर्कल में बेस्ट डायरेक्टर का भी अवार्ड मिला था, ये भी यहाँ से नोट कर लीजिएगा। वहीं पे हम अगले पॉइंट की बात करें, हॉलीवुड क्रिटिक्स की स्थापना जो हुई थी, आप ध्यान रखेंगे हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन की स्थापना वर्ष दो हज़ार में की गई थी। अब वर्ष 2016 ईस्वी को देखकर बहुत सारे प्रश्न बनते हैं बिहार के दृष्टिकोण से खास करके। ऐसे में हमने एक पॉइंट यहाँ पर शामिल किया है जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार में वर्ष 2016 में 1 अप्रैल को ही शराबबंदी लागू किया गया था। हालांकि पूर्ण रूप से बिहार में जो शराबबंदी लागू हुई थी ये 5 अप्रैल 2016 को हुई थी। इसके पीछे क्या कारण था वो जानकारी हमने आपको दिया था। हालांकि यहाँ पर पुनः एक बार मैं आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ कि 5 अप्रैल को वैसे शराब की दुकान बंद हुई थी जो शहरों में थे और अंग्रेजी शराब की दुकान थी। तो 1 अप्रैल को ऐसे दुकान बंद नहीं हुए थे। जो 5 अप्रैल को ऐसे दुकान शहरों में थे वो पूरी तरह से बंद कर दिए गए। तो इस आधार पर कहा जा सकता है कि बिहार में पूर्ण शराबबंदी 5 अप्रैल 2016 को लागू हुआ था। शराबबंदी की बात यह है तो इससे पहले 1977 में तत्कालीन मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर ने शराबबंदी लागू किया था, लेकिन 2 वर्ष बाद ही कानून को भंग कर दिया गया, कानून सफल नहीं हो पाया था। ये दूसरी बार है किसी मुख्यमंत्री के द्वारा बिहार में शराबबंदी किया गया है और ये मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। और आपको ये भी ध्यान रखना कि नीतीश कुमार बिहार के 22वें मुख्यमंत्री हैं। ये सारी बातें हमने आपको विस्तार पूर्वक बतलाया है। और सर्वाधिक बार झंडा फहराने का रिकॉर्ड बतौर मुख्यमंत्री गांधी मैदान पटना में यह रिकॉर्ड मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नाम है वर्तमान समय में। हालांकि इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था गांधी मैदान में सर्वाधिक बार झंडा फहराने का बतौर मुख्यमंत्री, ये डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के नाम था, जो कि बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे। ये बातें आपको हमने विस्तार पूर्वक इसी श्रृंखला के अंतर्गत बतलाया है। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं अगले चौथे प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में कार्तिगई दीपम रथ उत्सव का आयोजन किया गया? कार्तिगई दीपम रथ उत्सव का आयोजन किया गया। तो देखिए यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये अभी हाल ही में तमिलनाडु के मदुरै में आयोजित किया गया है। तो ऐसे में इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं, पहला पॉइंट हमारा हो जाएगा कार्तिगई दीपम रथ उत्सव हाल ही में तमिलनाडु के मदुरै में आयोजित किया गया। और इस पर्व की या फिर इस महोत्सव की बात करें हम या फिर इस उत्सव की बात करें तो यह एक बहुत ही प्राचीन त्यौहार या फिर उत्सव है जो कि तमिलों के बीच इस त्यौहार का बहुत ही अधिक महत्व है। तमिल समुदाय के बीच या फिर तमिल भाषी लोगों के बीच ये बहुत अच्छे से या फिर कह सकते हैं बहुत अधिक महत्वता के साथ इसे सेलिब्रेट किया जाता है। अब यहाँ पर तमिलनाडु के उत्सव की बात हुई, तमिलनाडु के महोत्सव की बात हुई, तो ऐसे में कुछ चीज़ें यहाँ पर हमने शामिल किया। हालांकि उससे पहले एक और पॉइंट है कि हालांकि तमिलनाडु के अतिरिक्त यह त्यौहार केरल, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में भी मनाया जाता है। जो पड़ोसी राज्य हैं वहाँ पर भी तमिल लोगों के बीच या फिर तमिल भाषी लोगों के बीच इस त्यौहार को बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तमिलनाडु के प्रमुख त्यौहार व उत्सवों के बारे में तो यहाँ पर कुछ हमने शामिल किया है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो पोंगल महोत्सव, थिरुवयारू महोत्सव और इसके अलावा दो और भी हमने शामिल किया है, थिपुसुम महोत्सव, साथ ही साथ महामहम महोत्सव। ये सभी सेलिब्रेट किए जाते हैं तमिलनाडु में। ये सारे को आप लोग नई वाली कॉपी में जरूर ऐड कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए गोवा की बात आई है तो तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का जो आयोजन था ये गोवा में ही किया गया था। ये जानकारी हमने आपको विस्तार पूर्वक दिया था। अगला हमारा यहाँ पर पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा हाल ही में या फिर भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस देश के साथ करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किया गया है?
देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, सी नहीं बल्कि बी, यानी कि मालदीव इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर इसके बारे में जो एक्सप्लेनेशन है इसके तहत हमारा पहला पॉइंट है कि भारतीय रिजर्व बैंक अर्थात आरबीआई ने सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क के तहत मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा स्वैप समझौते पर हस्ताक्षर किया है। बेसिकली यहाँ से आपको इस बात का ध्यान रखना है कि भारत का जो केंद्रीय बैंक है, केंद्रीय बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, और इसने अभी हाल ही में मुद्रा स्वैप यानी करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किसके साथ किया है, तो मालदीव के साथ किया है। ये यहाँ से इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। हालांकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात है तो ऐसे में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में हमने कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट करंट अफेयर्स के शामिल किए हैं। जैसे कि पहला पॉइंट है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में पेमेंट विजन 2025 दस्तावेज जारी किया था। ये जानकारी विस्तारपूर्वक आपको दिया गया था। साथ ही साथ आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने बेंगलुरु में रिजर्व बैंक इनोवेशन हब, इसे शॉर्ट में आप रीहैब के नाम से भी जानते हैं, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि रीहैब का उद्घाटन कहाँ किया गया और किनके द्वारा किया गया। तो आरबीआई के 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था, रीहैब यानी कि रिजर्व बैंक की इनोवेशन हब के। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वहीं पे हम अगले पॉइंट की बात करें, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी ये 1934 के एक्ट के आधार पर 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई थी। प्रारंभ में इसका जो कह सकते हैं मुख्यालय था ये कोलकाता में स्थापित था, लेकिन बाद में दो वर्ष बाद 1937 में इसे मुंबई में स्थानांतरित किया गया। तो ये भी यहाँ से ध्यान रखेंगे। इसका मुख्यालय वर्तमान समय में मुंबई में है और वर्तमान में इसके गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। और बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह भी है कि ये शक्तिकांत दास आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं। इनसे पहले जो थे, यानी कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो 24वें गवर्नर थे ये थे उर्जित पटेल, यानी कि शक्तिकांत दास उर्जित पटेल की जगह पर हैं। तो ये सारे बातें यहाँ से आपको ध्यान रखना चाहिए। स्टेट पीसीएस एग्जाम के दृष्टिकोण से जो करंट अफेयर्स की श्रृंखला आपको प्रदान की जा रही है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पिछले दो वर्षों में जिस प्रकार से हमने आपको मटेरियल दिया है ये पूरी तरह से कारगर आपके लिए सिद्ध हुआ है। आप लोगों को इसका हमने प्रूफ भी दिया था। BPSC Maker का ये वीडियो श्रृंखला से अगर आपको हेल्प मिलता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करें। अब यहाँ पर हमारा अगला छठा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त हुई है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मेघना चौटाला। हालांकि कई जगहों पर आपको मेघना अहलावत भी लिखा मिलेगा, तो इस चीज़ के लिए आपको तैयार रहना है। अब यहाँ पर हम इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में मेघना अहलावत को table tennis federation of India का नया प्रेसिडेंट या फिर नया अध्यक्ष चुना गया है और वह इस पद पर पहली महिला अध्यक्ष है, ये यहाँ से आपको ध्यान रख लेना है। और यहाँ पर आगे हमने इनके बारे में लिखा है कि मेघना अहलावत पूर्व अध्यक्ष व हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला की पत्नी है।
तो इसी आधार पर आपको ध्यान रखना है कि कई जगहों पर आपको मेघना नाम के साथ आपको चौटाला भी देखने को मिले, हालांकि कुछ जगहों पर आपको अहलावत भी दिखा मिले लिखा मिलेगा। तो इस चीज़ के लिए आपको हमेशा से तत्पर रहना है। आपको ध्यान रखना इस पद पर पहुंचने वाली पहली महिला है। अब यहाँ पर हमारा इसमें अगला पॉइंट होगा table tennis federation of India की जो स्थापना है ये वर्ष 1926 में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। स्थापना से भी संबंधित पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए दुष्यंत चौटाला की बात हुई है जो कि हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं। तो ऐसे में दुष्यंत चौटाला से संबंधित हमने एक पॉइंट यहाँ पर शामिल किया है कि हाल ही में जीएसटी परिषद ने हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला को नवगठित अपीलीय न्यायाधिकरण पैनल का अध्यक्ष बनाया है। हालांकि यहाँ पर आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि इस समूह में यानी कि जीएसटी परिषद में छह सदस्य भी होते हैं। हालांकि यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि दुष्यंत चौटाला को नवगठित अपीलीय न्यायाधिकरण पैनल का अध्यक्ष बनाया गया था। ये जानकारी हमने आपको बिहार करंट अफेयर्स की इसी श्रृंखला के अंतर्गत आपको दिया था। हम चलते हैं यहाँ पर अगले प्रश्न पे। अगला हमारा सातवां अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये प्रश्न है कि गूगल की ईयर इन सर्च 2022 वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से क्या भारत में लगातार तीसरे वर्ष शीर्ष ट्रेंडिंग विषय बना रहा? जो गूगल पर जो सर्च किए जाने वाले विषय हैं उनमें से टॉप पर कौन सा विषय रहा है? ये कह सकते हैं गूगल की जो रिपोर्ट आई है ईयर इन सर्च 2022, इसमें ये सारी बातों का जिक्र किया गया है। और इस रिपोर्ट के आधार पर हम इस प्रश्न के राइट आंसर की बात करें तो इसमें पहले स्थान पर रहा इंडियन प्रीमियर लीग अर्थात आईपीएल। और ये इस बार पहली बार नहीं है, लगातार तीसरी बार आईपीएल सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने वाला विषय है गूगल के ऊपर। ये यहाँ से ध्यान रखिएगा। हालांकि यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपको दिखेगा। इसमें हमारा पहला पॉइंट है कि हाल ही में 7 दिसंबर 2022 को जारी गूगल की वार्षिक रिपोर्ट जो कि ईयर इन सर्च 2022 के अनुसार इंडियन प्रीमियर लीग अर्थात आईपीएल क्रिकेट टूर्नामेंट भारत में लगातार तीसरे वर्ष शीर्ष ट्रेंडिंग विषय बना रहा है। तो ऐसे में ये ध्यान रखिए ये तीसरा साल है जो कि आईपीएल पे, सॉरी आईपीएल पे नहीं बल्कि गूगल पे सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। वहीं पे हम दूसरे स्थान की बात करें तो इसके बाद कोविन पोर्टल जो कि कोविड नाइन्टीन टीके के लिए पंजीकरण और नियुक्तियों की सुविधा प्रदान करता है और डिजिटल वैक्सीन प्रमाण पत्र जारी करता है। तो कोविन पोर्टल इस रिपोर्ट के आधार पर दूसरे स्थान पर रहा। वहीं भी हम बात करें तीसरे विषय की तो इसके अतिरिक्त खोजे जाने वाला ट्रेंडिंग विषयों में तीसरे स्थान पर फीफा विश्व कप था। और फीफा विश्व कप की जानकारी हमने आपको दिया था कि 20 नवंबर 2022 से इसकी शुरुआत हुई है कतर में, ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। हालांकि इसके अलावा चौथे और पांचवें स्थान की बात करें तो क्रमशः चौथे स्थान पर क्रिकेट एशिया कप और पांचवें स्थान पर आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप शामिल है। ये यहाँ से आपको ध्यान रख लेना, ये सारे के सारे आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हालांकि आप यहाँ पर इस चार्ट के भी माध्यम से इसे ध्यान में रख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं वो टॉप टेन की सूची है, जैसे कि आईपीएल अर्थात इंडियन प्रीमियर लीग आपके पहले स्थान पर है, कोविन दूसरे स्थान पर है, फीफा वर्ल्ड कप तीसरे स्थान पर है, एशिया कप जो है ये चौथे स्थान पर है और इसके बाद पांचवें स्थान पर है ICC men's T twenty world cup, छठे स्थान पर है ब्रह्मास्त्र पार्ट वन जो कि मूवी है रणबीर कपूर की, उसके अलावा सातवें स्थान पर है ई श्रम कार्ड, आठवें स्थान पर है कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि बर्मिंघम कह सकते हैं ब्रिटेन के बर्मिंघम में आयोजित हुआ था और ये इसका बाईसवां संस्करण था। और इस बाईसवें संस्करण का जो थीम था ये पेरी द बुल इसका थीम था, ये जानकारी हमने आपको दिया था। और वहीं पे इस रिपोर्ट के आधार पर नौवें स्थान पर केजीएफ चैप्टर टू और दसवें स्थान पर इंडियन सुपर लीग, ये सभी टॉप टेन सूची है जो कि गूगल के द्वारा इसे जारी किया गया ईयर इन सर्च 2022 रिपोर्ट में। चलते अब यहाँ पर हम अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारा आठवां है कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में भारत के सतहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा आदित्य मित्तल, जिन्हें आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख सकते हैं। आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। हाल ही में मुंबई महाराष्ट्र के आदित्य मित्तल स्पेन में चल रहे एक टूर्नामेंट के दौरान भारत के सतहत्तरवें ग्रैंड मास्टर या फिर सतहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। हालांकि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर की बात करें तो यह है विश्वनाथन आनंद, लेकिन हाल ही के दिनों में जो ग्रैंड मास्टर बने हैं भारत को, भारत के, ये कंप्लीट सूची आप यहाँ पर देखने वाले हैं। भारत के पिछले कुछ ग्रैंड मास्टर की सूची यहाँ पर हमने शामिल किया है, जैसे कि राजा ऋत्विक जो कि तेलंगाना के हैं, ये भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर हैं। उसके अतिरिक्त बात करें हम इकहत्तरवें की तो संकल्प गुप्ता, बहत्तरवें की बात करें तो मित्राब गुहा जो कि पश्चिम बंगाल के हैं, तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर हैं भरत सुब्रमण्यम जो कि तमिलनाडु के हैं, चौहत्तर चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे राहुल श्रीवास्तव जो कि तेलंगाना के हैं, पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर की बात करें तो ये बने थे तमिलनाडु के वी प्रणव, और जो छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे आपको ध्यान रखना है कर्नाटक के प्रणव आनंद बने थे। हालांकि हाल ही में जो सतहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं अब ये इस सूची में शामिल हो चुके हैं, ये मुंबई महाराष्ट्र के हैं आदित्य मित्तल। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर नवा प्रश्न हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कहाँ हाल ही में नवी विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन हुआ है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका जो आयोजन अभी हाल ही में किया गया ये गोवा में हुआ है, तो ऐसे में ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर हम इस प्रश्न के एक्सप्लेनेशन की बात करें तो ऐसे में ध्यान रखना है आपको कि नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन 8 से 11 दिसंबर तक गोवा में किया गया और इसका उद्देश्य आयुर्वेद क्षेत्र को मजबूत करना और इसके भविष्य की कल्पना करना और साथ ही साथ आयुर्वेद वाणिज्य को बढ़ावा देना और जो इसके हितधारक हैं इसके लिए एक वैश्विक मंच प्रदान करना है इसका एक मूल उद्देश्य है, जिसको लेकर अभी हाल ही में ये इसका नौवां संस्करण गोवा में आयोजित किया गया 8 से 11 दिसंबर 2022 के मध्य। और यहाँ पर हमने अब गोवा की चर्चा किया तो गोवा के बारे में कुछ जानकारी हमने यहाँ पर शामिल किया कि हाल ही में गोवा सरकार ने नवंबर 2022 में मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना शुरू की है। और साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि तिरपनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 20 से 28 नवंबर के बीच गोवा में ही आयोजित किया गया था। ये सारी बातें आपको इसी श्रृंखला के अंतर्गत मिला था। अब यहाँ पर अगले प्रश्न पे जाने से पहले आपको जानकारी दे दूँ, जितने भी छात्र घर बैठे रहकर बीपीएससी एग्जाम की तैयारी में लगे हैं आपको ध्यान रखना है कि आपका जो नेक्स्ट यानी कि अड़सठवीं बीपीएससी प्रस्तावित है ये आपका एग्जाम कब होगा, ये डेट आपको ध्यान रखना है बारह फरवरी ये डेट आपका है 12 फरवरी 2023। 12 फरवरी 2023 को ये एग्जाम प्रस्तावित है। ऐसे में BPSC Maker ऐप पर आपके लिए बासठ दिनों का एक टेस्ट सीरीज प्लान लॉन्च हुआ, जो कि हिंदी भाषा में ऑनलाइन माध्यम में उपलब्ध है। हजारों विद्यार्थी इसे ज्वाइन कर चुके हैं। आप भी अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर सकते हैं। यहाँ से आप ये जान पाएंगे कि आगामी एग्जाम को देखते हुए आप कितने प्रिपेयर हैं। कंप्लीट चीज़ें जो आपको यहाँ पर मिलने वाली है वो एकदम से अच्छी क्वालिटी का होगा, आपकी तैयारी का सही तरीके से आकलन करेगा और ये आप खुद में समझ पाएंगे कि आप अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर हैं या फिर नहीं। तो आप लोग इसे जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसमें एक ऑफर भी चल रहा है एप्लीकेशन पे। BPSC Maker ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वहां पर इसे ज्वाइन आप कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम आ चुके हैं दसवें प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि हाल ही में दिसंबर 2022 में सभी के लिए गरिमा, स्वतंत्रता और न्याय थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो देखिए इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ये है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मानवाधिकार दिवस अभी हाल ही में इस थीम के साथ यानी कि गरिमा, स्वतंत्रता और न्याय थीम के साथ मनाया गया। ऐसे में यहाँ पर हमारा पहला पॉइंट है कि संयुक्त राष्ट्र की आम सभा ने 10 दिसंबर 1948 को मानवाधिकार घोषणा पत्र को अपनाया था और इसी के परिणाम स्वरूप संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन और उसके सहयोगी संगठन प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाता है या फिर इनके द्वारा मनाया जाता है। ये यहाँ से ध्यान रखिए। और यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है इसकी 75वीं वर्षगांठ 10 दिसंबर 2023 को मनाई गई है। यहाँ पे देखिए मनाई गई नहीं बल्कि मनाई जाएगी, आप लोग यहाँ पर सुधार कर लेंगे। तो वहीं पर हम अगले पॉइंट की बात करें तो इस साल की जो थीम है इसकी मानवाधिकार दिवस की, तो सभी के लिए गरिमा, स्वतंत्रता और न्याय इसका निर्धारित थीम है 2022 का। और वहीं पे हमारा अगला पॉइंट है संयुक्त राष्ट्र एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और इसकी जो स्थापना हुई थी, ये स्थापना बहुत इंपॉर्टेंट है संयुक्त राष्ट्र का। 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसकी हम बात करें मुख्यालय की तो इसका मुख्यालय मैनहट्टन टापू न्यूयॉर्क अमेरिका में इसका मुख्यालय स्थित है। और वहीं पे इसके वर्तमान सदस्य देशों की बात करें तो इसके वर्तमान सदस्य देश हैं एक सौ तिरानवे। ये सारी बातें यहाँ से याद रखेंगे। अगला ग्यारहवां प्रश्न है कि डीना बोलुआर्टे हाल ही में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? डीना बोलुआर्टे हाल ही में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो ऐसे में देखिए यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पेरू। अब यहाँ पर हम इस प्रश्न के एक्सप्लेनेशन की बात करें तो इसमें हमारा पहला पॉइंट होगा कि पेरू दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक देश है और यहाँ की राजधानी है लीमा। और अभी वर्तमान में आपको ध्यान रखना है कि डीना बोलुआर्टे हाल ही में पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। हालांकि इनसे संबंधित एक जानकारी ये भी आपको ध्यान रखना है कि अप्रैल अप्रैल नहीं बल्कि जुलाई 2021 में पेरू की पहली महिला उपराष्ट्रपति भी ये बनी थी डीना बोलुआर्टे। तो इसलिए यहाँ पर आपको इसका भी ध्यान रखना है कि जुलाई 2021 में पिछले वर्ष ये पेरू की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी थी, लेकिन अभी दिसंबर 2022 में ये पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है।
अगला हमारा बारहवां प्रश्न है कि भारतीय मूल की वीणा नायर ने विज्ञान के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए किस देश का पीएम पुरस्कार जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, यानी कि ऑस्ट्रेलिया का पीएम पुरस्कार इन्होंने वीणा नायर ने अपने नाम किया है। तो ऐसे में डी नंबर ऑप्शन यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, करंट अफेयर्स वाले कोर्स में जो ऑफर है ये एक सौ रुपये में आपके लिए उपलब्ध है। मुझे नहीं लगता कि एक सौ रुपये में इतनी अच्छी क्वालिटी का मटेरियल आपको कहीं भी मिलता होगा। इस श्रृंखला में आपके बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का संग्रह है। निसंदेह ही ये मटेरियल आपके लिए बिहार के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर हम चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न पे। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में फॉर्ब्स द्वारा जारी विश्व की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कितनी भारतीय महिलाएं हैं? संबंधित सारी जानकारी यहाँ से हमने आपको दिया था और बताएं इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।